कि है लोगाइज वेलकम निविकास कैडमी और्थोग्राफिक प्रोजेक्शन के सीरीज में यह हमारा फिप्थ प्रापलोन होगा फ्रेंज तो चलिए स्टार्ट करने से पहले फ्रेंज मैं आपको बता दू कि वह तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब को मिलती रहेंगे तो आई स्टार्ट करते है फ्रेंज यह हमारी जुदी गहीं फिगर इस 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 तो डिमेशनल में हम उसे चैंज करते हैं तो आइदर वह हम क्या कर देंगे इसकी तॉप यू निकालेंगे में फ्रेंट उनल के फ्रन्ट विऊ फाल रट्ड करेंगे ऐसीट यूज इस जाइडर ऑट करेंगे तौ और आसके उप्रेंट होता है ये मतलब कोई दो या तीन वियू की हमीं होती है आइदर side view दी होती है top view दी होती है या front view top view दी होती है या front view side view होती है हम उसकी help से क्या करते हैं 3D में object को isometric projection की help से change करते हैं चलिए friends इस problem को start करते हैं और देखते हैं सबसे पहले हम front view निकालते हैं इसके तो अगर देखिए friends यह हमारी है वी और observer अगर हमें यहां से observe करेगा यह देखिए इस आप्सरबर इस सब्सक्राइब पार्ट यहां निकालते हैं हमारी अप्सरबर यहां पे है तो हम क्या करेंगे सब्सक्राइब जब हम इस अब्जेक्ट को इधर से देखेंगे जहां से एरो हमारी हम सब्सक्राइब करन्स पार्ट दकेगा पहले हम देख लिए स्लोप दिखेगे और ये ज रेक्टेंगलर पार्ट है इसके इन दोनों के बीच में वह दिखेगा उसके आधी जो कड़व है हमारी करव सर्फेस जो है यह में देखेगी दिस रेक्तेंगुलर पार ये देखते हैं इस की ड्यमिशन क्या देखेगे लिया है । 15 तो हमें क्या दिखेगी सबसे पहले तो हमें ये टोटल कितने ही फेरेंस 15 15 30 50 तो हम क्या करेंगे फेरेंस सबसे पहले ये 50 mm की लाइन ट्रॉकर लेंगी तो ये तोटल जो हाइट दिए अब्जेक्ट की हाइट है जो कितनी इए फ्रेंस यहां पर देखिए 35 एंड यानि 45 तो यह पूरा तो हमें दिखे गई यहां तक हम क्या करेंगे है इसकी हाइट को भी ट्रॉकर लिए प्रॉकर लिए तो हमी से जोग लिए 45 तो हमें ट्रॉकर लिया अब क्या फ्रेंस 15 mm की ये चलाइट सर्फस इस लां सर्फस तो हम 15 स्लांट सर्फस विए 25 मार यहां से जोग के यहांसे मिल जागी ये दोनों स्लांट सर्फिस मिल जाए है ये लिक वाली एन ये राइट वाली स्लेंट सर्फेस मिल गई और इसके बीच में अजब है क्या मिल घुक्ष में तो ये यह दो अंदर है बठाश हमें जब सामने से हम व्यू करेंगे अब देखिए चुकि यह सर्फेस जो है हमारी यह हमें नहीं दिखने वाली है यह सर्फेस नहीं दिखेगी तो यह लाइन हमारा क्या है इसी सर्फेस पर यहीं से लाइन स्टार्ट होगा इसकी तो यह सर्फेस यह जो है हमारा फ्लाइट शर्फेस गया है और यह दो यह क्या और है और इस किया किरने चरुक्त तो हम क्या करेंगे इस पर क्या करेंगे तेन एक यहां मार्क लाइंगे तारे में 35 संद ihmाड़ मां यह से यहां मार्क लगाएंगे। दोनों पर 25 Teолнins ओपर 25 टोटल है तारी को हो जागी से यह मारी यहां नौ तो फ्रेंटरा सुसरीट सुद्वारा वाइब हिसीE फ्लैटर्फेस लिफ्लẹटस अपर ज़या है कि तोगि यह जो फेंट कर्भ सर्फेस है एक क्र्फेस है हमें तो हमें एक सीधा हमारी breakerेंगर का अब्जेक्ट मैं हमें अब्जेक्ट के फ्रेंट है तो आपसे इस कि इससरफेस बिसे इससरफेस यह तो यह तो यह तो यह जो हमारी है यह जो विड्थ है ऑपजेक्ट की वह हमारी पचास 15-30-50 तो हम क्या करेंगे सबसे पहले 50 mm की हम एक लाइन ट्रॉप कर लेंगे यह देखे फेंगे फेंट यह 50 में के लिए फिर ट्रॉप कर लिए और वी सुटीए लिए ट्रॉप यह 20 अर्टी है और यह हमारे 20 तो 20 & 30 50 तो अगेन हम क्या करें फिटी एमित कि लाइन सबसे पहले के लाइन को कर लिए फिर लेते हैं और इस पे हम क्या करेंगे 15 पे मार्क लगा देंगे यहां पर यहां से क्या करेंगे फिर्टी में यह जो इसे भी मिला लेंगे तो यह जो स्लाइन सर्फस है फ्रेंड्स हमारी वह कितनी है 15 mm अवे टॉप से 15 mm अवे यह जो डैमेंसिन रहा 40 था यह 50 था यह 50 था यह भी 50 है तो हमने क्या किया है यह स्क्वाएर बना लिए यह 54 फिबटी mail यह 50 संदरब यहां पर रखके और यहां मार्क लगाएंगे और सिंफ canvas है, इतने के 20 की तो नीचे से हम 20 लगाएंगे मार्क यहां पर 20 मार्क बैसे धुकश्य पर दिखेंगे तो यह हो जाएको पकी स्लांट सर्फिस यहां यहां पर दीकेगी ओर यह 15 mm और यह नहीं अब देए फेस हमें क्या करना है कि यह जो हमारे 50 एंहें तो हमिश की सेंटर नोन है यह रॉब नहीं तो यह हमारे 25 तो यहीं ब्लब मिद्ट्वोइंट हो जाएगी इस लाईन की इस लांगी मिद्व पॉइंट हो जाएगी और दिफाइज तो आब क्या करना है यह देखिए 15 एमसे डिस मिज़ आफて के यहां से तो यहमें टीपाट भी मिल गया जो हमें टॉप से दिखने वाला है अब हमें क्या दिखेगी फ्रेंच यह दो हमें दिखेगी आप दो चैका यह यह अब यहां सरी सबसे पहले एडनी लेंख के लगी अब इस पर हम क्या करेंगे 20 मार्क कर देंगे यहां पर यह देखिए 20 अपसाइट एंट्वेंटी इस वेल एज इन बॉर्टाव यह हमने मार्क कर दिया और यह जो है डामेंशन हमारी यह है पंदरा यह 15 में में फ्रेंट तो हम 15 नीचे आएंगे आपि दिखीए 15 ड्रॉ करें यहां से यह से यह उन्हें फिप्टीन यहां पर ड्रों किया और 15 यहां पर ड्रॉक ट्रॉक शॉलिस यहां पर एक ड्यामेंशन हम भूल गये यह जो डामेंशन है तेंडी Chyamani तो हम क्या करेंगे यहां से 10 mm इधर की तरफ इन वाड्ट राइन और इसे क्या करेंगे, तो अब जो हमें मिली यह U है, यह पार्ट है हमारी, तो यह जो हमें मिली फ्रेंस, यह यह पार्ट क्या होगी, आप यह दोनों यह हमें एक रेक्टेंगल की तरह दीखेगा तो इसकी दूरी अब क्या है हमारी यह 20 है ठीक है फिर्टी थी हमारी 30 फिर 20 हमने 30 थी तो यह हमारी क्या थी 20 थी हमारी यहां से यहां तक यह यहां सा लेकर यहां सा लेकर यहां देकर यहां से हमाडरी यहीन थी तो यहां तक यह बत्ची ओ Любinaire युद्य हुआ और फिर वही करनेगे friends 15 mm नीछे 15 mm अगें इन बटम और यह कर करें हम क्या करेंगे friends इंहें मिला देंगे इसी हमने मिला दिया तो यह जो दोनों मिलिफ्रेंट्स हमें इस एन इस पर्ट इस तो यह हो गई हमारी टॉप वीव और दिस अब्जक्त बड़ा इसमें यह लाइने फ्रंट वूर्में नहीं अधिक हेगी यह राइन यह लाइन नहीं देक और तो यह क्या थी फ्रेंट रहे अमारी इस आव फ्रॉंट व्रॉंट हुआ हैたい कि तौब लिए को अवन्हें तो अब हम द्रव किरें कित द्रव करेंगे अलेकर अंगा करेंगे इस आपजेक्ट को अब्जेट को अपजर्ब एःगर करेंगे यह इधर से अब्जर्व करेंगे तो इसकी हमें क्या मिलेगी साइड वियू मिलेगी तो हम अब्जेक्ट को इधर से अब्जर्व करते हैं चलिए तो अब्जेक्ट को जब आप इधर से अब्जर्व किजिएगा तो यह दिखिए हमें क्या मिलेगी कि यह पार्ट यह पार्ट हमें मिलेगा तो हम इसे ड्रॉ करते हैं इसकी ड्राइमेंशन है वह कितनी है हमारी कि थोड़ा सा में इसे उपर कर दूं तो यह आपको दीखेगा इसकी ड्राइमेंशन कितनी दी गई है 30 30 16 20 80 तो हम क्या करेंगे एक लाइन ट्रॉ कर लेंगे इस पर 80 mm हम क्या करेंगे मार्क कर लेंगे यह ती हमने कर लिया मार्क तो अब देखिए तो हम क्या करेंगे 20 30 को भी मार्क कर लेंगे तो हम क्या करते हैं यह दिखिए कैटी यह हमार्क किया है इस दिखिए अब अब देखें फ्रंट वीव में क्या दिखने की मिलेगा हमारी हाइट कितनी अबजेक्ट की सबसे पहले तो लेंथ हमने ट्रो कर लिए अब हाइट को ट्रॉ कर लेते हैं तो हाइट हमारी कितनी एंट सिए देखिए 3510 is equal to 45 तो हम क्या करेंगे 45 mm की लाइन ट्रो कर लेंगे यह सब्सक्राइब हमें यह दिखने वाली है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं 10 mm करते हैं और इसे 20 तक एक्स्टेंट करके हम यह वाली सर्फिस बना लेते हैं यह हमने यहां तक किया आप कहा करेंगे 35 उपर मतलब यह क्या हो जागी हमारी यह हमें मिल गई यह और यह अब क्या करेंगे इस 30 से इस टॉप से हम निचे आएंगे यहां पे तो यह दिखिए फैंस हम क्या करेंगे बट कितना नीचे फ यह और यह है हमारी 45 45-25 तो हम क्या करेंगे 25 यहां से नीचे आना है इसके बाद हम यहां से एक्स्टेंड करेंगे 20 तो हम क्या करेंगे 20 यहां से ट्रॉ कर लेंगे एंटें इसे यूंग मिला देगे इसे मिला देंगे तो यह हो जागी हमारी अप्चेक्ट की साइड यहां से 10 mm मार्क करेंगे यहां और इस 10 mm पे हम क्या करेंगे इस तरह से हम क्या करेंगे 15 mm इस लाइन से यहां पर आके और यहां भी क्या करेंगे डॉर्टिट लाइन हम इस सर्फिस तर यहां तक हम करेंगे तो यह हमने क्या फेंट कि यह देखेंगे यह 10 यह जो स्लाइट सर्फेस जो हम्हें दिक्राथ यह स्लाइब होने के 10 mm दूरी के पाद यह हमें एक लाइन दिख रही थी इस लाइन के पीछे एक और ऐसी इस लाइन सर्फस है यह जो हमें नहीं दिख रही है इसके कारण धाक जारा है तो उसके लिए हमने क्या किया ही लाइन ट्रॉकी और यह जो है उस सर्कुलर सर्फस के लिए है जो कि कि नहीं दिख पारा तो यह कहा थे यह मारे इस सर्फस तक थी तो हमारे इस तक यह थी तो हम्हें से यहां तर इंट्रॉप हिए और कितने दूर थी इसकी जो डाइमेटर थी सुरी यह दिए स्थी ओंती तहीं थे तो यह दिखियां तो यह देखिए फ्रेंस अमने 15 एंट लि यह वह फरेंज तो यह मिल दाएगी हमारी आप सब्सक्राइब वीव तो यह उस ये ज़ूसर्क्ली फिरंस हमारी उपर में इस 30 गुट हमारी यह इसके ठीर्ट हमारी जो लेंफ थी तो यह हमने 30ग बन आया था तो यह 30 वाले पे क्या था हमारी 15 तो छूसर्फेस यहां ताका करें खत्म हो जाती थी है यह जो लिदिखिवा यह तो नहीं दिख़ा रहा है यह हमें दिख़ा है तो आई होप आपको यह और्थोग्राफिक प्रोजिक्शन का यह प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा अगर आपके पास कोई कोई है फ्रेंज तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हम से पूछ सकते हैं and if you like this video then don't forget to subscribe my channel subscribe कीजेफिंस, share कीजेए contemporary easiest familiar and if you like this video then don't forget to subscribe my channel subscribe कीजेखिंस, fazट केजेए, like कीजे, comment कीजेए keep watching and keep learning thank you watching my vadeo-thank you very much